दोस्तों, आज हम एक फोर वे स्विच बोर्ड का कनेक्शन जानेंगे। सबसे पहले बोर्ड को खोल लिया हूँ, उसके बाद मैं सॉकेट और स्विच को खोल लेता हूँ। इसमें थ्री सॉकेट और एक स्विच का कनेक्शन होगा। तो देखिए, सबसे पहले ये जो सॉकेट और स्विच है, इनको मैं अच्छे से ये बोर्ड में लगा लेना है। सॉकेट के लिए ये बोर्ड को कुछ एक्स्ट्रा कट करना पड़ता है। तो इस प्रकार से मैंने स्विच और सॉकेट को लगा लिया हूँ। तो चलिए वायरिंग देखते हैं। तो सबसे पहले दो वायर को लिया हूँ, एक वायर को मैंने स्विच में लगा लेता हूँ और एक वायर को मैंने सॉकेट में लगा लेता हूँ। और उसके बाद में और एक छोटा सा वायर को लेके कुछ इस तरीके के मैंने लगा लेता हूँ। उसके बाद में और एक छोटा सा वायर को लेता हूँ और इसको मैंने कुछ इस तरह से लगा लेता हूँ। अब मैंने और एक छोटा सा वायर को लिया हूँ और इसको मैंने कुछ इस तरह से यहाँ पर कनेक्शन कर लिया हूँ। हमारा पूरा कनेक्शन कंप्लीट हो चुका है। तो चलिए ये बोर्ड को हम फिटिंग कर लेते हैं, इसका स्क्रू वगैरह टाइट कर लेते हैं। ये बोर्ड हमारा कंप्लीट है।